सभी लोग बता दीजे कि वाईस हमारी आप तक जा रही है सभी लोग बता दीजे एक बार सब कुछ के लिए रहे तो फिर कि लास को स्टार्ट किया जाए सारे लोग बता दो जल्ली से जल्ली से बता वहीं सभी लोग बताओ सब कुछ के लिए रहे तो फिर कि लास को स्टार्ट किया जाए कि जल्ली से बता दीजेए से लिए भाई तो फिर किलास को करते हैं स्टार्ट सभी लोग देखेंगे किलास आपकी क्या है सारे लोग देखिएगा है सबसे पहला प्रसंग जो आपके सामने दिया गया है सारे लोग देखिएगा प्रसंग क्या है सबी लोग देखेंगे कायताकर खेत की लंबाई और चौदाई क्रमसा 40 मीटर और 30 मीटर है आयताकर खेत का छेतरफल कितना होगा आपको ये बताना है सबी लोग बता दीजिए जल्ली से बताईए tour कोश्न आपके सामने एक आयताकर खेत की लंबाई और चोड़ाई क्रमशा 40 मीटर और 30 मीटर है आयताकार खेत का छेतरफल कितना होगा आपको ये बताना है जो भी छेतरफल हो सभी लोग बता दीजे अंसर कितना रहेगा बताए सबी लोग बता दीजिए एक आयताकार खेत की लंबाई और चोडाई क्रमचा 40 मीटर और 30 मीटर है आयताकार खेत का छेतरफल कितना होगा सारे लोग बता देंगे जितना भी छेतरफल रहे सबी लोग बता दीजिए सबी लोग बताए बई टाइमिंग चेंज नहीं हुई पता नहीं आज किलास लेट तक चलती रही थी सर की इसलिए आपकी किलास इतने बज़े से हो रही है आज सर की किलास लेट तक चलती रही एक आयताकार खेत की लंबाई और चोड़ाई क्रमसा आपको 40 मीटर और 30 मीटर दी गई है आयताकार खेत का छेतरफल कितना होगा आप सभी लोग यह बता दीजे जितना भी छेतरफल है आप सभी लोग आंसर को कर देंगे सबी लोग बताईए आयताकार खेत का छेतरफल कितना रहेगा जल्ली से बताओ भई सबी लोग आंसर कितना रहेगा कोई 120 बता रहा है कोई 1200 बता रहा है बताईए देखो भई आपको सबसे पहले तो हम बता दे यहां पर आयताकार खेत की लंबाई आपको दे दी गई चोडाई दी गई आयत का अगर हम छेतरफल की बात करें कि आयत का छेतरफल होता कितना है सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए आयत का छेतरफल होता कितना है अगर आपसे हम ये बात कहें तो भहिया लंबाई गुणे चौणाई होता है कितना होता है लंबाई गुणे चौणाई होता है आयत का छेतरफल अगर लंबाई गुणे चौणाई आयत का छेतरफल होता है तो लंबाई भहिया कितनी है आप बताये 40 मीटर है चौणाई कितनी है 30 मीटर है तो भहिया बहु सिंपल सा ये प्रसंद था, आप आसानी से निकाल सकते थे, आयत का छेतर फल आप से पूछा जा रहा है, लंबाई गुणे चोड़ाई आपका फार्मूला होता है, 40 गुणे 30 आपको कर देना था, 4, 3, 12, आपका 1200 बर्ग मीटर अंसर, आ जाता किसी को भी कोई दिक्कत नहीं ह फार्मूला होता है, लंबाई गुणे चोड़ाई, है ना, हर कोई फार्मूला भी जानता है, चलिए प्रसंद संख्या, अगर हम दो की बात करें, दो पर चलें, तो आपका प्रसंद क्या है, किसी आयत का परिमाप 56 सेंटी मीटर, और लंबाई 15 सेंटी मीटर है, आयत का छ सेंटी मीटर है, आप से पूचा जा रहा है, कि आयत का छेतरफल क्या होगा, सारे लोग बता दीजिए, आयत का छेतरफल कितना होगा, बताए, फिल एक मारकर लीजिए, भई इससे सही नहीं दिखता, क्या लोग ऐसा ले लेंगे, इससे सही दिखेगा ना, है ना, चलिए बताए, किसी आयत का परिमाप 56 सेंटी मीटर है, और लंबाई 15 सेंटी मीटर है, तो आयत का छेतरफल क्या रहेगा, आप आपको परिमाप दिया गया हो, लंबाई दी गई, सबसे पहले तो यह का आपके सामने समस्या यह है, कि आप चवडाई निकालिए, है ना, हाँ भई लंबाई मैत की किलास ही है, बताइए, आंसर बताइए, सबी लोग आंसर कितना आएगा, बहुत सिंपल सा प्रस्न है, पोशन था, किसी आयत का परिमाप 56 सेंटी मीटर, और लंबाई 15 सेंटी मीटर है, तो आयत का छेतरफल क्या होगा, आप सभी को छेतरफल बताना है, कि आयत का छेतरफल कितना रहेगा, देखो भाई, बहुत सिंपल सा ये प्रसंथा, आप आसानी से इसको लगा सकते थे, बिल्कुल दिक्कत नहीं होनी चाहिए थी, ऐसे, आप ये बताईए, सबसे पहले सर, आयत का परिमाप होता क्या है, अगर हम आप से पूँचें, आयत का परिमाप, तो सर, आयत का परिमाप होता कितना है, आयत का परिमाप होता है, सर, टू लंबाई धन चौड़ाई, कितना होता है, टू लंबाई धन चौड़ाई होता है, ठीक है, अब आपको परिमाप दिया कितना गया है, भईया 56 cm दिया गया है 2 है लंबाई कितनी है आपको 15 cm दी गई है पिलस आपकी चौड़ाई है अब अगर आप 2 से काटें तो भईया 28 दूना 56 होता है यानि आपका 28 एक्वल टू 15 पिलस B आ जाएगा तो B बराबर कितना हो जाएगा 28 माइनस 15 हो जाएगा एक्वल टू आपका 13 आ जाएगा अब आपकी 14 तेरा आ गई लंबाई 15 है आपसे 6 तरफल पूछ रहा है तो भईया ये बताओ अभी जस्ट हमने लिखा था आयत का 6 तरफल का फार्मूला आयत का 6 तरफल होता है भईया लंबाई गुणे चोड़ाई अब भईया लंबाई आपको कितनी दी गई तो आप कहेंगे सर 15 दी गई चोड़ाई आपकी 13 है तो भईया आप बताइए जब 13 है तो 15 तेरा का मल्टीप्लाई करिए 15 तसामन 1500 और 15 तियां 45 195 बर्ग सेंटीमीटर आपका आँचर आजाएगा जिसका भी 195 बर्ग सेंटीमीटर आया है उसका बिल्कुल सही है आँचर कितना आएगा 195 बर्ग सेंटीमीटर आजाएगा बताओ अगर किसी को भी कोई दिक्कत हो तो बता दीजिए और किसी का भई आँचर आगया होगा 195 बर्ग सेंटीमीटर चलिए भई अगले प्रसन पे चलते है अगला प्रसन क्या है सबी लोग देखिएगा किसी बर्ग की भुजा 55 मीटर है तो बर्ग का छेतरफल क्या होगा एक बर्ग की भुजा आपको दी गई है 55 मीटर और आपसे कहरा अगर बर्ग की भुजा 55 मीटर है तो बर्ग का छेतरफल कितना होगा आप सभी को छेतरफल बताना है सारे लोग बता दीजे सर बर्ग का छेतरफल क्या रहेगा बताओ सभी लोग बताओ बर्ग का छेतरफल क्या रहेगा तो आप आंसर आसानी से निकाल पाएंगे या आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी अगर आपको बर्ग का छेतरफल पता होगा तो और अगर नहीं पता होगा तो फिर आपको निकालने में आंसर दिक्कत आएगी तो सबसे पहले तो आप लोगों को बर्ग का छेतरफल पता होना चाहिए कि बर्ग का छेतरफल क्या होता है देखो आपको बता दें सर बर्ग का छेतरफल होता है भुजा बर्ग बर्ग का छेतरफल क्या होता है सर भुजा बर्ग होता है क्या होता है भुजा बर्ग होता है अब भाईया भुजा हमारी कितनी है 55 है 55 का अगर आप square करते हैं तो भाईया 5 का square 55 25 25 दूना 50 ये square निकालने की trick हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि square किस पिरकार से निकाला जाता है तो आंसर कितना आ जाएगा 3025 बर्ग मीटर आपका छेतरफल आ जाएगा अगर सर आपसे छेतरफल पूचा जाता है तो क्योंकि बहुत ही simple सा फार्मूला है आप आसानी से अंसर निकाल सकते हैं किसी को भी कोई सर दिक्कत नहीं होनी चाहिए 3025 आपका अंसर आ जाएगा जब आप छेतरफल निकालेंगे क्योंकि बर्ग का छेतरफल जो होता है वो भुजा बर्ग होता है क्या होता है सर भुजा बर्ग होता है ना बताए भई चलिए सर आंगे चलते हैं नेश्ट प्रसन पर अगला प्रसन क्या दिया गया है प्रसन है किसी बर्ग का छेतरफल 361 बर्ग मीटर है तो उस बर्ग के बिकर्ड की माप क्या होगी आपको ये बताने कोई बर्ग है जिस बर्ग का छेतरफल 361 बर्ग मीटर है तो उस बर्ग के बिकर्ड की माप क्या होगी आपको एक बर्ग का छेतरफल दिया गया है सर जब छेतरफल दिया जाए आपको तो आप किस फार्मूले से आप इसकी वैलू निकालेंगे आप से बिकर्ड कह रहा है कि भाईया बिकर्ड की वैलू आप किस फार्मूले से निकालना चाहेंगे बताए भाई यह जो कोश्चन आपको बताय जा रहे हैं आपके पेपर में पहले पूछे जा चुके हैं वो प्रसन आपको बताय जा रहे हैं भाई हमको यह लगता है कि सर्जी से क्लास को लगाने में कुछ disturbance हुई है क्योंकि यह क्लास तो हमारी मयत की थी लेकिन चल रही है साइंस की क्लास पता नहीं कैसे सर्जी ने क्लास को लगाया मयत की क्लास चली नहीं रही है जबकि उसी से स्टार्ट किया है कुछ गडबड जरूर होगा उसमें चली कोई बात नहीं है इसी में change करा दिया जा किसी बर्ग का छेतरफल 361 बर्ग मीटर है तो उस बर्ग के बिकर्ड की माप क्या होगी आप लोग यह बता दीजी हमने भी पहले नहीं देखा लाइप दिख रहा था चैनल पर हमने किलिक कर दिया डिरेक्टली चालू होगी हमें पता भी नहीं है अब यह आपने बताया त कि माप क्या होगी सारे लोग बतायेगा कि बर्ग के बिकर्ड की माप क्या रहने वाली सबी लोग अपना-पना आंसर कर देंगे जिसका भी जितना आंसर आ रहा हो अपना-पना आंसर बता दीजी पताये भाई बहुत सिंपल सा प्रस नहीं आप आसानी से निकाल सकते हैं इ देखो भाई, किसी बर्ग का छेतरफल जब आपको 361 बर्ग मीटर दिया जाए आप सबी को पताए कि बर्ग का छेतरफल होता क्या है? बर्ग का छेतरफल is equal to होता है भोजा बर्ग यही तो फार्मूला होता है तो सर छेतरफल कितना है? 361 है equal to आपका भुजा बर्ग है ठीक है अब भाईया भुजा equal to फिर आपका कितना आ जाएगा 361 कितने का होता है आप ये बता दीजिए अगर हम इसका root निकालें तो ये 19 का होता है यानि कि 19 आ जाएगा ठीक है अब आपसे बिकर्ड की माप पूछी जा रहे है भुजा आपकी 19 है root 2 आपका दिया रहता है फार्मूले में तो आपका कितना आ जाएगा 19 root 2 आ जाएगा 19 3 वटे 4 कैसे आएगा भाई आप ये बताएगे इसका बिकर्ड जो होता है बर्ग का वो ए रूट 2 होता है अब ए आपकी भुजा कितनी आ गई उनईस आ गई वहिया आप यहाँ पर कितना कर देंगे 19 root 2 कर देंगे बताओ अगर कोई दिक्कत हो कितना कर देंगे 19 root 2 कर देंगे आप पताएगर किसी को कोई दिक्कत हो कितना कर देंगे 19 root 2 कर देंगे आप चलिए भई अगला प्रसंद क्या दिया गया है सारे लोग देखिए और आंसर बताईए एक तिर्बुज का आधार 18 cm और आधार से उसकी उचाई 10 cm है तिर्बुज का छेतरफल क्या होगा आपको ये बताना है सबी लोग बता दिजे भई तिर्बुज का छेतरफल क्या होगा question आपके सामने है कि तिर्बुज का आधार जो है वो 18 cm और आधार से उसकी उचाई 10 cm है तो तिर्बुज का छेतरफल क्या रहेगा सारे लोग बता देंगे आंसर जो भी आपका रहे सभी लोग आंसर बता दीजिए पता ही भई कितना आंसर रहने वाला है एक तिर्बुज का आधार 18 cm और आधार से उसकी उचाई जो है वो 10 cm दी गई है आप से सर तिर्बुज का 6 तरफल पूचा जा रहा है सारे लोग तिर्बुज का 6 तरफल वता दीजिए जिसका भी जितना आजाए बताए भाई सभी लोग आंसर आंसर बता दीजिए किसी का 180 आराई किसी का 90 देखो भाई आप ये बताए किसी भी तिर्बुज का जवाब 6 तरफल निकालते हो तिर्बुज का 6 तरफल इस इक्वल टू फार्मूला होता है एक बटे दो गुणे आधार गुणे उचाई आधार गुणे उचाई अब आप ये बताए सर तिर्बुज का छेतफल निकालना है तो एक बटे दो आधार 18 है उचाई 10 है सर दो से काटेंगे तो 2 पंचे 10 हो जाएगा आएगा कितना 18 गुणे 5 आएगा 18 पंचे कितना आजाएगा 90 आजाएगा आंसर कितना आजाएगा सर 90 आजाएगा पताएगे आंसर कितना आजाएगा भईया 90 आंसर आजाएगा जब आप एक तिर्बुज का आधार 18 सेंटीमीटर दिया रहे और आधार से उसकी उचाई 10 cm दी रहे, तिर्वुच का आप से 6 तरफल पूँचा जाए कि 6 तरफल क्या रहेगा, तो आप आंसर कितना कर देंगे, 90 कर देंगे, बताइए किसी को कोई दिक्कत हुई हो, 90 आंसर निकालने में अगर किसी को भी कोई दिक्कत परिशानी आई हो, तो बताइए, अगले प्रस्ण पे चलते हैं, सर अगला प्रस्ण क्या दिया गया है, किसी संबाहु तिर्वुच का छेतरफल अगर 121 रूड 3 वर्ग सेंटी मीटर दिया रहे, तो तिर्वुच की भुजा क्या रहेगी, आप ये बतादे, ये बहुत सिंपल सा ये प्रस्ण है, आप इसको आसानी से लगा सकते हैं, अगर आपको किसी संबाहु तिर्वुच का छेतरफल दिया रहे, 121 रूड 3 वर्ग सेंटी मीटर, तो तिर्वुच की भुजा क्या होगी, आप शे अगर ये पूच लिया जाए, तो आपका आंसर फिर क्या रहेगा, सारे लोग बता दीजे, जो भी आपका आंसर रहे, आप सबी लोग आंसर को करती, बताई भई, सारे लोग आंसर करिएगा, जिसका भी आंसर जो भी रहे किसी संबाहू तिर्बुच का छेतरफल 121.3 वरक सेंटिमीटर है तो तिर्बुच की वुजा क्या होगी, आप सभी लोग बताएगा जिसका भी जितना आंसर आ रहा हो, सभी लोग आंसर बताएगे क्योंकि बहुत सिंपल सा प्रसन है, अगर आप इसका आंसर निकालना चाहें बहुत आसानी से, अगर आपको संबाहू तिर्बुच के छेतरफल का फार्मूला पताओगा तो और अगर फार्मूला नहीं पता है, तो फिर आपको निकालने में दिक्कत आएगी देखो, हम आपको बताते हैं, अगर आप लोग नहीं निकाल पा रहे हैं, तो एक बार देखिए भीया, आप ये बताओ, शंबाहू तिर्बुच का छेतरफल का फार्मूला क्या होता है, अगर आपसे ये फार्मूला पूचा जाए, तो आप कहेंगे ये फार्मूला हमारा होता है, अब आप ये बताइए, आपको छेतरफल तो दे दिया गया लेडी, 121 रूड थिरी, इधर भी आपका रूड थिरी डिवाइड वाई फोर भूजा स्कूर होता ही है, या रूड थिरी से रूड थिरी कट जाएगा, चार का गुणा इधर हो जाएगा तो भुजा स्कूर इजिट उक्वल तू आपका आजाएगा, 121 गुणे चार, चार का गुणा कर लिजे भुजा स्कूर इजिट उक्वल तू हो जाएगा, 214 के 84 यानि 414, अब फोजा इकवल तू आपका कित्त आ आजाएगा, 22 चौकू 84 होता है, यानि 22 सेंटी मीटर आपकी भुजा आजाएगी आपसे भुजा पूची गई थी अगर 22 सेंटी मीटर भुजा दी रहे है और आपसे पूचा जाएगी छेतर फल क्या होगा तो आप आसानी से अंसर को निकाल पाएंगे क्योंकि अंडर रूड तीन बटे चार भुजा इसक्वेर होता है 22 का स्क्वेर 484 और अंडर रूड तीन बटे चार वाला चार से भाग लगाएंगी तो 111 आजाएगा यहनी 121 रूड थिरी ही आपका आजाएगा जब आप निकालेंगे तो आंसर कितना आ रहा है सिर्फ और सिर्फ 22 आ रहा है अगला कोश्चन सर दिया गया है एक ब्रत की तरज्या 28 सेंटी मीटर है तो उस ब्रत का छेतरफल तथा परिदी क्या होगी आपको बतानी वहिया आपको एक ब्रत की तरज्या दी गई है एक ब्रत की तरज्या कितनी है 28 cm है तो उस बृत का छेतरफल तथा परिदी क्या होगी आपको ये बताना है छेतरफल और परिदी समी लोग बता दीजे सर छेतरफल और परिदी क्या रहने वाली है जब आपको एक बृत की तरज्या कितनी दे दी जाए तरज्या की वहलू 28 है आपसे पूँच क्या क्या रहा है छेतरफल पूँच रहा है और परीद पूँच रहा है तो जब आपको त्रज्य 28 दी जाएगी आपसे छेतरफल और परीद पूँचेगा तो आप लोग बताईए भाया किस प्रकार से आंसर निकालेंगे बहुत ही आसानी से आप आंसर निकाल सकते हैं किसी को भी कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए आराम से आंसर आजाना चाहिए भाई सभी का सभी का आराम से आंसर आजाना चाहिए किसी को भी कोई दिक्कत परेशानी नहीं होनी चाहिए देखो भाई आप ये बताओ जब आपको द्रज्य 28 दे दी जाए r equal to आपका 28 हो और ब्रत्य का अगर हम 6 तरफल की बात करें ब्रत्य का 6 तरफल होता है सर पाई r square है ना अब आप हमको ये बताइए पाई की वैलू 22 बट्टे 7 है r square into 28 into 28 कर देंगे अगर आप इसको 7 से divide करेंगे तो सर 7 चौके 28 चार बार गया 22 चौके आपका 88 होता है 88 गुणे 28 करेंगे बहिया जब 88 में 28 का गुणा करेंगे तो कितना आएगा 88 चौँट 4 चार चैर चैर अठूट चौँट और चैर सत्तर दो से काटेंगे दुरूट 16 दुरूट 16 एक सत्तर कितना आएगा 4 चैर साथ साथ 14 की चार हांसे लेक एक एक दो 2464 आपका आजाएगा 6 तरफल परग सेंटिमीटर अब आपसे कह रहा है कि उसकी परिदी भी गयात करिए भाईया अगर हम परिदी की बात करें तो ब्रत की परिदी का फार्मूला क्या होता है आपको ब्रत की परिदी का भी फार्मूला पता होना चैये जो की होता है टू पाई यार भाईया टू इंटू पाई की वैलू है 22 बट्टे 7 इंटू आर की वैलू है 28 साथ से काटेंगे तो साथ चोगे 28 होगा चार दूनी आठ हो जाएगा यानि 22 गुणे 8 कर दीजिए आठ दूनी 16 की छह यहां सी लेक आठ दूनी 16 एक 176 आपका आंसर आजाएगा बताओ कोई दिक्कत हो आंसर कितना आएगा परिदी कितनी आजाएगी सर 176 आजाएगी बताओ अगर किसी को भी कोई दिक्कत हुई हो परिदी को निकालने में देखो आपने 6 तरफल का फार्मूला लगाया था पाई आर स्क्वेर पाई की बैलू आपको दी गई थी 28 आपने पाई की बैलू 22 बटे 7 लिखा आर की बैलू 28 इंटू 28 क्यूंकि आर स्क्वेर था अब हमने क्या गिया 7 से काटा तो 7 चूंके 28 चार आ गिया 22 चाकू 88 कर दिया और एक ये 28 बचा 88 में 28 का मुल्टिप्लाइ किया 2464 आ गिया जो की ये रहा आपका 2464 ये ना फिर ब्रत की परिदी की अगर हम बात करेंगे तो 2 पाई यार होती है 2 इंटू पाई की वैलू 22 वटे 7 इंटू आर की वैलू 28 होगी सास से कट करेंगे सास चूंक 28 किया चार दूनी आठ किया 22 रहा 22 गुणे आठ किया 166 सेंटी मीटर आपकी क्या आ जाएगी परिदी आ जाएगी पताओ भई किसी को कोई दिक्कत हुई हो अगला और आज का लाश्ट प्रस नहीं आपके सामने किसी ब्रत का छेतरफल 484 बर्ग सेंटी मीटर है तो उस ब्रत की तरज्या क्या होगी अब यहाँ पर आपको ब्रत का छेतरफल दिया गया है जो की दिया गया है 484 बर्ग सेंटी मीटर उस ब्रत की तरज्या क्या होगी आप से तरज्या पूँची जा रही है सारे लोग तरज्या बता दीजिए किसका आंसर क्या रहेगा बताओ उस ब्रत की तरज्या क्या रहेगी एक बार आप सभी लोग बता दीजिए जितना भी आंसर रहे बताईए भई, सारे लोग बतादीजे अरे भई बयास जो होता है तरज्या का दो गुणा होता है अगर जैसे आर बराबर आप डी बराबर बात करें तो टू आर तरज्या में दो का गुणा कर दीजे तो वो आपका बयास बन जाता है ठीक है क्या कर दीजे तरज्या में दो का गुणा कर दीजे तो आपका व्यास बन जाता है अब यहां पर आपको ब्रत का छेतरफल दिया गया भीया ब्रत का छेतरफल होता कितना है आप सभी को पता है कि पाई आरे स्क्वेर अब भाईया छेतफल दिया कितना गया 484 पाई की वैलू सर 22 बट्टे 7 होती है into r square होगा पाईसम पाईसम आपका होता है 784 पाईस गुणे 7 कर देंगे जब किराश मल्टीपिलाई होगा तो भाईया 7 दूनी 14, 7 दूनी 14, 1 पंदरा r square बराबर 154 तो r बराबर भाईया ये कितने का क्या होगा अगर 154 के आप factor करेंगे तो कितना आएगा 2 से काटिये 2 सत्य 14, 2 सत्य 14 सास से काटिये 11 11 से काटेंगे एक भाईया यहाँ पे तो कोई factor भी नहीं बन दा है कहीं गलत तो नहीं कर दिया किसी बरत्य का छेतरफल 484 उसे बरत्य की तरज्या पाई यार स्क्वेर छेतरफल होता है 22 बाईसम आपका होता है 484 बाईस का बर होता है यानि कि 22 ही आजाएगा 22 गुणे 7, 7 दूनी 14, 7 दूनी 14 15, 114 नहीं हो जाएगा भाईया आपका r बराबर under root में 114 नहीं आजाएगा जो की हम बाहर भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि किसका किसके साथ में multiply करें जो बाहर आजाए root में तो आपकी फिर तरज्या इतनी ही रहेगी इसके आंगे solve ही नहीं हो सकता है पताई अगर किसी का solve हो रहा हो तो बता दीजिए है ना पताई भाई इसके आंगे सवाल जो है वो solve ही नहीं हो सकता है सवाल का answer जो रहेगा वो इतना ही रहेगा ठीक है भाई चलिए भाई तो आज की class को यहीं पर खतम करते हैं पिर आपको कल मिलते हैं 8 बजे है बैसे 8 बजे से class होती है पता नहीं सर कैसे लगाए कि 8 बजे class लगाई हमने चालूं कीगी तब तक 8 बजे ही होगी है परिशान होने की जरूरत नहीं है आप सभी लोग daily आय करिए और बता दीजे कि class कैसी लगी आपको सभी लोग बता दे